हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है बेसुंग और आपका बहुत बहुत स्वागत है jnvmantra पर। बच्चों देखिए, कट ऑफ के बारे में मैं आपको ये वीडियो ला दिया हूँ बच्चों, तो कट ऑफ के लिए आपको चिंता नहीं करना है। मैं आपको एक ऐसा नंबर आज बताने जा रहा हूं जिसके इर्द गिर्द आप रहेंगे तो अपने आप को एकदम से सेफ जोन मान के चलना है बच्चों कि आपका सिलेक्शन जो है हो जाएगा। यह एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आप सभी के सामने जो है ला दिया हूं बच्चों। तो आपको क्या करना है, ध्यान से इस वीडियो को देखना है, पूरा का पूरा वीडियो देखेंगे तभी समझ में आएगा, क्योंकि मैं इसमें जो है कट जो कट ऑफ है आपका कैटेगरी वाइज पूरा बताने वाला बच्चों, ठीक है ना। रूरल और अर्बन एरिया दोनों का सब कुछ अच्छे से मैं बताने वाला हूँ बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मेरिट लिस्ट यहाँ पर देखिए, मैं अच्छे तरीके से थोड़ा सा जूम करके भी बता दे रहा हूँ बच्चों। यहाँ पर देखिए कैटेगरी में लिखा हूँ, यहाँ पर देखिए रूरल एरिया, फिर अर्बन एरिया, फिर इसके बाद आपका कैटेगरी के हिसाब से जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, इन सब का क्या कितना जाएगा, ये सब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ध्यान से देखिएगा बच्चों, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए देखिए, यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले कैटेगरी की, तो पहला कैटेगरी है बच्चों जर्नल की, ठीक है बच्चों। तो जर्नल कैटेगरी की हम बात करें, यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं और आपका नंबर 93 से 95 है ना, तो यह एक अच्छा स्कोर है बच्चों, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। और वही जनरल कैटेगरी से है और आपका इलाका अर्बन एरिया का है, ठीक है, यानी कि शहरी इलाका का है, ठीक है। अर्बन मतलब शहरी होता है बच्चों, रूरल का मतलब ग्रामीण। तो 95 से 98 तक रहेंगे तो ये आपके लिए ठीक होगा। देखिए अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर यहाँ पर तो आप बहुत ज़्यादा कट ऑफ बता दिए, 95 98 आप बता रहे हैं। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ कि ये देखिए माइनस मार्किंग तो होता नहीं है, निगेटिव मार्किंग तो इसमें होती नहीं है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना कि बहुत बढ़िया अपना जो है एग्जाम को करके आते हैं, ठीक है ना, बढ़िया से एकदम से उनका नंबर काफ़ी हाई रहता है, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है आपको ये बात तो मानना जरूरी है कि नंबर आपका अच्छा रहेगा तभी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 95 और 98 का मतलब यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपका 98 तक चला जाएगा, मतलब कि ये कम भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि मैं जो बता रहा हूँ एग्जैक्ट वही है, यह एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है बच्चों। आप अपना नंबर मिला लीजिएगा घर पे बैठ के, ठीक है, कितना सही हो रहा है। एक क्वेश्चन का 1.25 नंबर है बच्चों, इसमें आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, जितना आपका क्वेश्चन सही होगा उतने क्वेश्चन। मान लीजिए 80 क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपका मान लीजिए 75 क्वेश्चन सही हो रहा होगा, तो उससे आप आंकड़ा मिला सकते हैं कि कितना नंबर आपका आ रहा है, ठीक है। उसी तरीके से हम ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी की बात करें और आपका इलाका रूरल है तो 91 से 93 तक आपका ला रहे हैं आप, 91 से 93, तो ये आपके लिए सही हो जाएगा। फिर उसी तरह से अर्बन इलाका का हम बात करें, लेकिन आपकी कैटेगरी जनरल है, ओबीसी, माफ करेगा ओबीसी है, तो 92 से 94 नंबर आप यदि ला रहे हैं, इन्हीं के बीच रहेंगे तो इसी के इर्द गिर्द आपका बन सकता है, ठीक है बच्चों। उसी तरह से हम एससी कैटेगरी की बात कर लें तो 85 से 89 यदि आप रूरल इलाका से हैं और 85 से 89 के बीच में यदि आप अपना नंबर ला रहे हैं तो इसी के इर्द गिर्द में आपका भी होने वाला है, तो परेशान नहीं रहना है, ठीक है। अपना डीवी के लिए अपना तैयार रखिए, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, अपना डॉक्यूमेंट वगैरह बनवा लीजिए बच्चों, ठीक है। और उसी तरीके से अर्बन एरिया की हम बात करें और एससी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो 87 से 90 नंबर के बीच रहेंगे तो ये आपके लिए बढ़िया रहेगा। और एसटी कैटेगरी के हैं बच्चों और आपका एरिया ग्रामीण एरिया है तो 82 से 84 नंबर ला रहे हैं आप, तो आपके लिए ठीक रहेगा। और अर्बन इलाका से यदि आप बिलोंग कर रहे हैं और आपका कैटेगरी एसटी है तो 84 से 86 नंबर लाएंगे तो आपका जो है होने की पूरी की पूरी चांस है। अब यहाँ पर एक बात और समझ लीजिए बच्चों, यह केवल मैं एक क्या बताया, अनुमानित आंकड़ा बताया हूँ, ठीक है। अनुमानित आंकड़ा मैं बताया हूँ, मतलब कि इससे आपको अंदाजा अपना लगा लेना है, क्योंकि देखिए आपका कट ऑफ इसी के इर्द गिर्द रहने वाला, एक दो नंबर या तीन नंबर इधर उधर हो सकता है, ठीक है। मैं ये भी बता दे रहा हूँ आपको, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब जो बच्चों का बढ़िया गया है पेपर ना, तो वो अपना डीवी के लिए तैयार हो जाए, डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनवा लें बच्चों, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा। फिर भी कुछ भी सवाल पूछना होगा वीडियो से रिलेटेड तो आप बच्चे कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and जय हिंद बच्चों।